दिसंबर 2019 सेकंड पीली भीत जनपद में चैनी धनकी फसल पूर्णतया प्रतिबंदित है जबकी प्रसादपुर में एक किसान ने चैनी की नरसरी लगा रखी है इसी को उजाडने ने प्रसाशन भारी फोस के साथ मौके पर गया लेकिन किसानों के बिरोध और उपरी आदेशों के दवाव में नोटिस चस्पा करके चितावनी देकर की यदी तीन दिन के अंदर इससे नहीं पलता तो कड़ी करवाई होगी बापस लोटा 2019 जिला अधिकारी के निर्देश के बाद चैनी धान की फसल को पीली भीट जनपद में प्रतिबंदित किया गया है इसके बाब जूद प्रसादपुर के किसान जोग सिंग ने इसकी नरसरी लगा राखी है जिसका मामला न्याईले में बिचारा अधीन है आज दिन के एक बजे SDMCO तहसीलदार नायब तहसीलदार भारी फोस के साथ ट्रेक्टर हीरो लेकर ब्राम प्रसाद पुर्जोग सिंग के घर जाधम के यह देखकर मोके पर पहले से मौजूद कॉंग्रेस के जिला हरप्रीट सिंग चबबा और जोगा सिंग ने इलाके के तमाम किसानों को बुला लिया जिसकी पुलिस ने वीडियो ग्राफी भी कराई के इगंटों तक मोके पर मौजूद रहे और नरसरी को पलटने को कहा किसानों का कहना था कि मामला न्यायल ए में है एक हफ़ते में फैसला होगा उसके बाद करवाई करे लेकिन प्रसाशन मानने को तैयार नहीं था क्यूंकि जिला अधिकारी के निर्देश पर कारवाई करने के इरादे से गया था इसी वीच एक किंद्रिय मंत्री विधायकों के कई फोन आए इसी के चलते प्रसाशन ने नोटिस चस्पा करके तीन दिन का वक्त देकर करवाई करने की चितावनी देकर बापस लोट आया जबकि प्रसाशन ने कड़ी करवाई करने की पूर्ण तैयारी कली थी मौजूद लोगों के खिलाफ मुकद में भी दर्ज कराने का ड्राफ भी तैयार कर लिया था लेकिन उपरी दवाव के चलते बापस लोटना पड़ा आज भी है उस दिंग भी था एक इंच भी पानी नहीं घटा है जून में जाके तेरे चौदर हो जायागा आपकी अराली जलाने की बात हम प्रिशासन से पूछा है भी बताई वर्शों में आपने साथा धान की पराली जलाने पे कितनी एफायर कराई है कोई एक जीरो एफाय आप अपनी बात रख दी गई है आगे क्या उनका फैसला होगा इसनी फोर्स का मतलब तो यह है कि वो अपनी नाग कटा के हां से नहीं जाएंगे उनकी बेश्ती एस बारे में लोट जाएंगे आप लोग वरोश करो